हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में आप सभी के लिए इतना लेटेस्ट फोन लेकर आया हूं जो अभी ऑफिशियली मतलब प्रॉपर वे में लॉन्च भी नहीं हुआ, इन्फिनिक्स का Hot 40i। तो इस वीडियो में मैं इसकी unboxing करके आपको दिखाऊंगा दोस्तों ये बजट फोन इन्फिनिक्स का लेटेस्ट फोन कैसा है कैसा नहीं, और आपको इसको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए जब ये लॉन्च हो जाएगा इंडिया के अंदर प्रॉपर वे में। बाकी जो है दोस्तों अभी आपको ऑनलाइन तो नहीं मिल पाएगा, ऑफलाइन मार्केट में कहीं कहीं अवेलेबल है। तो दोस्तों जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज के साथ मिलने वाला ये लेटेस्ट फोन इन्फिनिक्स का Hot 40i आपके लिए कैसा है कैसा नहीं, और आपको इसको लेना चाहिए, इसमें क्या क्या खूबियां क्या क्या कमियां हैं, इसका प्राइस क्या है और क्या फीचर्स हैं। और दोस्तों एक लाइक करके वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस भी आप तक पहुंचती रहे इसके unboxing के अलावा और कंपेरिजन की। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो बॉक्स तो दोस्तों इसका आपको ग्रीन कलर में इस तरीके से मिलता है इन्फिनिक्स के और दूसरे फोन्स की तरह, और यहाँ पे आपको ये सारे फीचर्स वगैरह मेंशन मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे Hot 40i लिखा हुआ है और पीछे की तरफ आपको ये सारी स्पेसिफिकेशंस मिलती हैं, आप पढ़ सकते हैं इसको। बाकी बात करें रेट के बारे में, सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है। तो बॉक्स पे जो दोस्तों रेट है ना वो है दस हजार नौ सौ निन्यानवे का, लेकिन तो बॉक्स के ऊपर मतलब जो रेट है वही ग्यारह हजार का है, तो ये आपको ग्यारह हजार से तो काफी कम में ही मिल जाएगा। बाकी दोस्तों अभी जो है ये आपको दस हजार के आसपास मिलने वाला है अगर आप इसको ऑफलाइन मार्केट से जो है परचेस करते हैं तो कुछ इस तरीके से आपको जो इसका बॉक्स मिलता है। चलिए अब देखते हैं जल्दी से बॉक्स के कंटेंट्स इसके क्या क्या है। चलिए देखते हैं Hot 40i के साथ दस हजार में आपको क्या क्या दिया गया है। तो इसके बॉक्स को जैसे ही आप इसको इस तरीके से ओपन करते हैं, सबसे पहले तो आपको फोन मिल जाता है जो मेरे पास है ब्लू टाइप के कलर में। इसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में और क्या क्या है। तो यहाँ पे ये सब कुछ हटाने के बाद जो है कुछ इस तरीके से यूजर मैनुअल दिए गए हैं और पूरा डब्बा खाली कर लेते हैं एक बार में ही। और इसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पे हमें कवर मिलता है, ये जो है प्लास्टिक के टाइप का कवर है, सॉफ्ट फिनिश में। इस तरीके से आपको जो है क्वालिटी में आपको कवर दिया गया है इसका। और एक मिल जाती है दोस्तों ये टाइप सी केबल, जिसकी लेंथ और क्वालिटी जो है काफी बढ़िया है। तो व्हाइट कलर में टाइप सी केबल है। लास्ट में जो है ये व्हाइट कलर में चार्जर मिलता है, जो कि एक कुछ इस तरीके से आपको जो है सिंपल 18 वाट का चार्जर मिलता है, फास्ट है, तो ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। तो 10 वाट का नहीं है दोस्तों चार्जर, आपको 18 वाट का मिल जाता है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। तो बॉक्स के जो कंटेंट्स है दोस्तों ये सब आपको मिलते हैं इन्फिनिक्स के Hot 40i के साथ। इन सब चीज़ों को करते हैं साइड में, और मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों कि आपको जो है डिज़ाइन कैसा मिलता है। और जो है कुछ इस तरीके से इसको सबसे पहले अनरैप कर लेते हैं। तो ये रहा दोस्तों इसका फर्स्ट लुक। तो दोस्तों Hot 40i में जो आपको पैटर्न मिलता है ना, सबसे पहले तो इसके अंदर आपको जो कैमरे का डिजाइन दिया गया है इस तरीके से आपको जो ऐसा लगता है तीन कैमरे, लेकिन दो कैमरे दिए गए हैं इस तरीके के डिजाइन में। और लाइट की जो रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पर वो क्या ही कमाल की आपको देखने को मिलती है। और पूरा बैक पैनल इसका मैट फिनिश में दिया गया है जो कि बहुत ही ज्यादा चमकता है। ये भी इस पर एक स्टिकर टाइप का लगा हुआ था तो उसको हटाया, इस वजह से उसका निशान है। बाकी तो दोस्तों आपको नीट एंड क्लीन आपको मिलता है। और ये पार्ट तो पूरा आपको मिलता है दोस्तों, ये कुछ इस तरीके से मैट फिनिश में, तो स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे बिल्कुल भी। और यहाँ पे जो आपको ये कैमरे के पास से मॉड्यूल में आपको जो फिनिशिंग देखने को मिलती है ये सब है सॉफ्ट फिनिश में, तो इस पर स्क्रैचेस आ सकते हैं। लेकिन जो है दोस्तों क्वालिटी जो है इसके डिजाइन की काफी बढ़िया, और कलर जो है इसके बैक पैनल पर क्या ही कमाल के लग रहा है। ये जो इसके अंदर आपको ब्लू के साथ जो है कुछ इस तरीके से पिंकिश शेड देखने को मिलता है, वो इसके डिजाइन को काफी बढ़िया लगा बनाता है। और साइड से जो इसका फ्रेम है ये भी आपको ग्लॉसी पैटर्न में दिया गया है।
तो आप इसको थोड़ा थोड़ा सा जो है ना केयर से यूज़ करेंगे तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। जैसे कवर वगैरह लगा लेते हैं ना हम, तो उसके बाद जो आपको थोड़ा सा इसको क्लीन वगैरह करना पड़ेगा थोड़े टाइम बाद। बैक पैनल पे तो स्क्रैचेस नहीं आएंगे, लेकिन साइड में आ सकते हैं, क्योंकि ये जो है इस तरीके का ग्लॉसी पैटर्न है साइड से, और फ्रंट से अगर आप इसको देखेंगे तो ऐसा लगता है साइड से ब्लैक कलर में, फ्रंट से ब्लू है, लेकिन ऐसा नहीं है, साइड से आपको ब्लैक नहीं ब्लू मिलता है। तो दोस्तों डिज़ाइन तो मुझे इसका क्वालिटी में भी और लुक वाइज ही क्या ही कमाल का लग रहा है, तो मुझे तो पर्सनली काफ़ी इसका जो है डिज़ाइन अच्छा लगा। और आपको दोस्तों इन्फिनिक्स का hot 40i design को लेकर कैसा लगा कैसा नहीं, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। बाकी फ्लैश लाइट भी काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन में आपको दी गई है इसके अंदर, तो लुक वाइज जो इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। चलिए दोस्तों ऑन कर लेते हैं हमारे इन्फिनिक्स के hot 40i को, और मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले मिलती है वो कैसे मिलती है, डिस्प्ले के कलर्स वगैरह कैसे हैं और क्वालिटी आपको कैसी दी गई है। तो इसके अंदर दोस्तों आपको आईपीएस डिस्प्ले मिलती है, तो एमोलेड डिस्प्ले तो इसके अंदर आपको नहीं दी गई, आईपीएस मिलती है एचडी प्लस। तो अगर फुल एचडी प्लस डिस्प्ले होती तो काफ़ी बढ़िया रहता, तो वो चीज़ तो आपको देखने को नहीं मिलती। डिस्प्ले तो इसके अंदर आपको एचडी प्लस ही दी गई है। बाकी दोस्तों कलर्स वगैरह कैसे हैं, ब्राइटनेस कैसी है, तो वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। इसके अंदर आपको कोई प्रॉब्लम होगी या फिर नहीं, और डिज़ाइन इसके डिस्प्ले का कैसा है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो है यूजर इंटरफेस इस तरीके से मिलता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे ना आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। तो कुछ इस तरीके से आपको इसका यूआई दिया गया है। बाकी दोस्तों आपको इन्फिनिक्स के फोन यूज करने में कैसे लगते हैं कैसे नहीं, आप कमेंट करके बताइएगा। इसके अलावा चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर, मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले में आपको जो रिफ्रेश रेट मिलता है वो कितना मिलता है कितना नहीं। तो यहाँ पे हमें जो है रिफ्रेश रेट की सेटिंग कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाती है। तो 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इसके अंदर आपको दिया गया है। तो दोस्तों ये चीज़ काफ़ी बढ़िया, स्मूथनेस आपको यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है ना वो अच्छा मिल जाएगा इसमें, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, एक्सपीरियंस जो है काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाता है। बाकी दोस्तों यूजर इंटरफेस आपको इन्फिनिक्स का कैसा लगता है, मुझे पर्सनली जो है नॉर्मल टाइप का लग रहा है, आपको कैसा लगता है कमेंट करके बताइएगा। चलिए मैं आपको इसके डिस्प्ले की क्वालिटी जो है करीब से दिखाता हूँ। इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी दी गई है। तो इसके अंदर आपको मिलता है दोस्तों डिजाइन तो पंच होल कैमरे वाला, और इसके अंदर आपको ये मैजिक रिंग भी इसके अंदर मिलती है। तो नोटिफिकेशन वगैरह ना जो इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी आईफोन की तरीके से, इसमें ही आपको देखने को मिल जाएगी, जैसे चार्जिंग की और जो है डेटा वगैरह को लेकर, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। और डिस्प्ले के जो कलर्स हैं वो आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले के कलर्स को लेकर, ब्राइटनेस को लेकर आपको दिक्कत नहीं होगी। डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको काफ़ी सही मिल जाती है। तो डिस्प्ले के कलर्स भी अच्छे हैं, ब्राइटनेस भी सही है। बाकी जो थोड़े सा आपको एजिस बेजल्स मिलते हैं ना, ये ये जो है ना थोड़े सा बड़े मिलते हैं, जैसा आजकल जो है स्मार्टफोन्स में देखने को मिल रहा है। तो आपने जो है नोटिस करी होगी वो चीज़, तो वो चीज़ थोड़ी सी मतलब उनके कंपैरिजन में थोड़े बड़े ही हैं इस चीज़ के अंदर। तो ये चीज़ थोड़ी सी मुझे इसमें नॉर्मल लगी। अगर ये थोड़े से और कम होते हैं, नैरो होते तो और ज़्यादा बढ़िया रहता। तो डिस्प्ले के अंदर जो डिज़ाइन है इसका, जो एजिस बेजल्स हैं वो आपको थोड़े से बड़े मिलते हैं, चिन भी थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी है। तो वो चीज़ जो है दोस्तों एवरेज है, मतलब थोड़ा सा जो नॉर्मली आजकल चल रहा है जिन फोन्स के अंदर आपको देखने को मिलती है, थोड़े का, काफ़ी कम ही मिलते हैं इस बजट के अंदर भी। तो वो चीज़ जो है उनके कंपेरिजन में थोड़ी इसमें बड़ी लगी मुझे। तो बाकी दोस्तों कलर्स वगैरह तो काफ़ी बढ़िया है, ब्राइटनेस को लेकर भी दिक्कत नहीं होगी। इसके अलावा दोस्तों इसका जो डिज़ाइन इस एंगल से भी मैं आपको दिखा देता हूँ। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे यहाँ पे आपको सिम की ट्रे दी गई है, सिम की ट्रे चेक कर लेते हैं कैसी मिलती है आपको। और ये सबसे अलग ही सिम इजेक्टर टूल है दुनिया का हमारा, तो इसको जो है हमें काफ़ी यूनिक सिम इजेक्टर टूल इसके साथ मिलता है। मजाक कर रहा हूँ, मतलब इसमें इसमें से मैंने निकाला नहीं है इसको, पन्नी चढ़े चढ़े इसमें से निकाल ली मैंने सिम। तो कुछ इस तरीके से आपको सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं दोस्तों इसके अंदर आप। तो ये चीज़ आपको बढ़िया मिलती है। बाकी एक फोर जी स्मार्टफोन है, फाइव जी नहीं है, तो आप इस चीज़ का ख्याल रखिएगा।
फ्रेम तो क्या ही चमक रहा है, साइडों से बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी है। नीचे की तरफ आपको charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोस्तों। टाइप सी पोर्ट, ये चीज़ बढ़िया है। फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको साइड में मिलता है और ये कितना ज़्यादा अंदर है, कुछ अलग ही मतलब बढ़िया सा लगता है। और वॉल्यूम के बटन से दोस्तों यहाँ पर, और फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको साइड में मिल जाता है पावर के बटन के अंदर, जो कि जो है बटन भी काफ़ी अंदर की तरफ ही दिया गया है, तो कुछ इस तरीके से आपको मिलता है। और दोस्तों इसके अंदर आपको जो ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है, बाकी जो है कुछ इस तरीके से इस पर जो है फिंगरप्रिंट्स वगैरह एकदम आ जाते हैं। तो ऐसा ऐसा इसका डिज़ाइन आपको साइडों से मिलता है, लेकिन बैक पैनल पे तो बिल्कुल भी फिंगरप्रिंट्स नहीं आ रहा है। और कैमरे के मॉड्यूल के अंदर यहाँ पे जो ये छोटी छोटी लाइनिंग्स दी गई हैं, मतलब निशान से बनना है, वो भी जो है रेनबो कलर्स के शेड में आपको देखने को मिलते हैं जब आप इसको लाइट में से मूव करेंगे। अब दोस्तों बात करें इसकी सबसे बड़ी चीज़ इसकी रैम और स्टोरेज को लेकर। इसके अंदर आपको दोस्तों जो रैम और स्टोरेज दी गई है काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है। देखिए सबसे पहले स्टोरेज तो इसके अंदर आपको दस हज़ार में दो सौ छप्पन जीबी मिलती है। अब ये चीज़ बहुत ही बढ़िया है इस फोन में। अगर आपको स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो वो चीज़ आप बॉक्स पे भी देख सकते हैं। यहाँ पे दो सौ छप्पन G B, two fifty six G B storage आपको इन्फिनिक्स के फ़ोन में मिल जाती है, वो भी काफ़ी कम प्राइस में। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और दूसरे फ़ोन्स में भी आ रही है इस बजट के आसपास, लेकिन दोस्तों इन्फिनिक्स में तो अब जो है दोस्तों इसके अंदर आपको देखने को मिल रही है। रैम एक्सपेंशन का भी इसके अंदर आपको ऑप्शन मिल जाता है। आठ जीबी रैम है, दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज है, आठ जीबी रैम और बढ़ जाएगी तो सोलह जीबी रैम हो जाएगी दोस्तों, दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज। तो ये चीज़ आपको बहुत ही बढ़िया मिलती है इसके अंदर। फ्रंट कैमरा इसमें आपको थर्टी टू एम पी का मिलता है। बाकी परफॉर्मेंस वगैरह कैसी मिलती है उसके बारे में हम अभी बात करेंगे। एंड्रॉइड का जो है दोस्तों इसके अंदर आपको कौन सा वर्जन मिलता है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर आपको जो है एंड्रॉइड का थर्टीन वर्जन दिया गया है। अगर लेटेस्ट वर्जन फोर्टीन होता तो काफ़ी बढ़िया रहता, तो वो चीज़ तो देखने को नहीं मिलती। एंड्रॉइड थर्टीन नहीं है इसके, मतलब फोर्टीन नहीं है इसके अंदर, थर्टीन ही आपको मिलता है। तो ये चीज़ आपको जो है देखने को मिलती है इसमें। बाकी दोस्तों बात करें इसकी परफॉर्मेंस को लेकर, इसके अंदर आपको जो है प्रोसेसर कौन सा दिया गया है और ये जो है कैसा सा परफॉर्म करता है, क्या मतलब बजट फ़ोन है तो इसके अंदर आपको हैंग वगैरह की दिक्कत देखने को मिलती है या फिर नहीं। तो इसको सबसे पहले मैं रीस्टार्ट करता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको जो है रीस्टार्ट टेस्ट में कितना टाइम लगता है और नॉर्मली यूज़ करने में भी ये कैसे से परफॉर्म करता है। वैसे इसके अंदर आपको यूनिसॉक का tiger T six zero six processor दिया गया है। प्रोसेसर इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल टाइप का आपको मिल जाता है। वैसे ऐसा प्रोसेसर आपको जो है मतलब आठ हज़ार के आसपास जो है फोन्स में देखने को मिलता है, जो चीज़ इसमें आपको दस हज़ार में दी गई है। तो वो चीज़ तो मुझे इसके अंदर थोड़ी सी नॉर्मल टाइप की लगी। बाकी अगर प्रोसेसर थोड़ा और ज़्यादा बेटर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। नॉर्मल यूज़ के अंदर वैसे इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी, काफ़ी फास्ट ही वर्क कर रहा है। रीस्टार्ट टेस्ट में भी मैं आपको दिखा देता हूँ और दोस्तों कुछ एप्लीकेशंस भी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ अभी, उससे भी आपको इसका अंदाजा हो जाएगा मतलब कैसी सी स्पीड आपको देखने को मिलती है। बाकी मैं आपसे फिर वही कहूँगा, मतलब जैसे अगर आप एक नॉर्मल यूज़र है ना तो आपको दिक्कत नहीं होगी, उस चीज़ को लेकर प्रॉब्लम नहीं होगी। और दोस्तों अगर आप एक हैवी यूज़र है, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए तो वैसी सी परफॉर्मेंस आप जो है दोस्तों और दूसरे फोन्स में देख सकते हैं इन्फिनिक्स के। तो दोस्तों रीस्टार्ट टेस्ट में काफ़ी जल्दी ओपन ऑन हो चुका है और एप्लीकेशंस भी काफ़ी फास्ट ओपन कर रहा है। तो स्पीड वगैरह नॉर्मल यूज़ के अंदर काफ़ी बढ़िया से जो है ये वर्क करता है, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी दोस्तों। और जो है मतलब अगर आपको आप मतलब आपको गेम वगैरह ज़्यादा खेलने हैं ना, मल्टीटास्किंग ज़्यादा करनी है, हैवी गेम्स खेलने हैं, तो मैं आपसे कहूँगा अपना थोड़ा बजट बढ़ा के आप दूसरे स्मार्टफोन्स भी देख सकते हैं इन्फिनिक्स के। चलिए बात करते हैं दोस्तों कैमरे के बारे में। तो इसमें आपको बैक साइड पर जो मेन कैमरा दिया गया है दोस्तों फिफ्टी एमपी का मेन कैमरा मिलता है इसके अंदर। अब परफॉर्मेंस आपको कैसे मिलती है इसके अंदर वो मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है ना वो इसके अंदर आपको नॉर्मल टाइप की मिल जाती है, आपको दिक्कत नहीं होगी। रेट के हिसाब से जो है कैमरा इसके अंदर आपको ठीक ठाक दिया गया है।
बाकी अगर आपको जैसे कैमरे की वजह से ही फ़ोन खरीदना है तो मैं आपसे कहूँगा आप दूसरे स्मार्टफोन्स भी चेकआउट जरूर कर सकते हैं दोस्तों, चैनल के अंदर काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं। बाकी मुझे कैमरे की जो इसकी परफॉर्मेंस है वो ठीक ठाक लगी, इतनी ज़्यादा बढ़िया भी नहीं है और इतना ज़्यादा बुरा भी नहीं है, मतलब आपको मिड में मिल जाता है कुछ इस तरीके से। तो नॉर्मल यूज़ में आपको दिक्कत नहीं होगी दोस्तों, और ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा बेकार हो। आउटडोर के अंदर काफ़ी बढ़िया से परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाएगी दोस्तों। इसी के साथ जो है दोस्तों, अगर आपको जैसे कैमरे की वजह से ही फ़ोन खरीदना है तो मैं आपसे कहूँगा कि मतलब अपना हज़ार दो हज़ार बजट बढ़ा के दस हज़ार से और बढ़ा के बारह हज़ार के आसपास और दूसरे फ़ोन भी आप देख सकते हैं, उनके अंदर आपको कैमरे की परफॉर्मेंस थोड़ी और ज़्यादा बेटर मिल जाती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो इसके अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है इसके अंदर। और चार्जर भी अट्ठारह वाट का मिल जाता है, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है इन्फिनिक्स के लेटेस्ट hot 40i के अंदर सिर्फ दस हज़ार के आसपास। चलिए बात करते हैं आपके लिए फ़ोन कैसा रहेगा और किन चीज़ों में बढ़िया है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो मैटर ये करता है कि आपको इन्फिनिक्स पर भरोसा है या फिर नहीं। इसके अलावा दोस्तों आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ें ना वो इस फोन के अंदर आपको कैसी मिलती है। तो अगर आपको जैसे डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स वगैरह वो आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं, दिक्कत नहीं होगी। पंच होल कैमरे वाले डिजाइन भी है, रिफ्रेश रेट भी सही है, यूज़ करने में एक्सपीरियंस भी सही है, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, आप ले सकते हैं इसको। बाकी full H D plus display और थोड़ा बेटर डिजाइन होता है, एजिस बेजल्स जो है इसके अंदर और कम होते हैं तो काफ़ी बढ़िया रहता, चीन कम होती तो वो चीज़ जो है आपको और बेटर देखने को मिल जाती है कुछ और फ़ोन्स के अंदर इस बजट में, तो आप उसको ट्राई कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो काफ़ी बढ़िया है, परफॉर्मेंस आपको नॉर्मल टाइप की मिल जाती है, कैमरा नॉर्मल टाइप का मिल जाता है। जो चीज़ इसमें बहुत ही बढ़िया है जिसकी मानने मतलब मानना ही पड़ेगा दोस्तों, बिल्कुल ही तारीफ है इसकी रैम और स्टोरेज। आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज आपको मिल जाती है। तो रैम और स्टोरेज अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो ये काफ़ी बढ़िया रहेगा। फोर जी स्मार्टफोन है, ये चीज़ नॉर्मल है। तो अगर आपको आपको ज़्यादा मतलब डिज़ाइन बढ़िया चाहिए फ़ोन का, बैटरी अच्छी चाहिए, इसी के साथ दोस्तों आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो आप इस फ़ोन को खरीद सकते हैं, आपके लिए बढ़िया रहेगा। बाकी दोस्तों अगर आपका फोर जी फ़ोन से भी काम चल सकता है तो ये ठीक रहेगा, लेकिन अगर आपको फाइव जी फ़ोन लेना है और परफॉर्मेंस अगर आपको बढ़िया चाहिए, प्रोसेसर बढ़िया चाहिए, तो मैं आपसे कहूँगा आप दूसरे स्मार्टफोन चेकआउट जरूर करिएगा। और अगर आपको इसका कंपैरिजन देखना है ना किसी और अपने पसंद के फ़ोन के साथ, तो वो चीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी पसंद की वीडियो जो है ना जल्दी से इसके जो है लाने की कंपेरिजन की। तो वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर जाइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक जरूर कर दीजिए।
तो दोस्तों आपको इन्फिनिक्स का ये लेटेस्ट hot 40i कैसा लगा कैसा नहीं मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको इसका कंपैरिजन देखना है किसी और अपने पसंद के फोन के साथ तो वो चीज भी कमेंट करके बताइएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी पसंद की वीडियो भी लाने की। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नए वीडियोस भी आप तक पहुंचती रहें unboxing कंपैरिजन की। और दोस्तों हेल्पफुल लगी वीडियो तो शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।